दोस्तो हर रोज आपका मार्केट में आना जाना लगाई रहता है और आते जाते रोट के किनारे लगी गोल गप्पे की दुकानों पर आपकी जीब लपक ही जाती है और जब जीब लपक ही गई है तो आप रुखने वाले कहा हो लेकिन दोस्तो क्या आपने कभी ये सोचा है क ये गुलगप पे फैक्टरी में बनाए कैसे जाते हैं दोस्तों फैक्टरी की परड़े की सेल जानकर आप चौक जाएंगे तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकन को दबा दीजे तो दोस दोस्तों सबसे पहले सूजी को इस आटोमेटिक मसीन में डाला जाता है यहाँ सूजी का पूरा कट्टा पलट दिया जाता है जिसमें सूजी आटोमेटिक अपने आप गुद जाती है इसमें धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहते हैं तो थोड़ी दिर बाद इस मसीन के अंदर सूजी अपने आप पानी से मिक्स हो जाएगी और गूत कर तयार हो जाएगी इस प्रोसेस में मुश्किल से पांच मिनट का समय लगता है एक गूती होई सूजी यहां से प्रोपेलर पर जाती है जहां पर प्रेसों ने के बाद बिलकुल पतली सीट के रूप में निकलती है सूजी के यह सीट धीरे धीरे आगे जाती है जहां पर साचे लगे होते हैं यह साचे पानी पूरी की सीट पर रोल होते हैं जो पानीपुरी तयार होई है वो इस जाल पर गिरती रहती है और इस सारी पानीपुरी की सेप्स एक जैसी होती है इस जाल के सहारे सारी पानीपुरी आटोमेटिक फ्रायर में जाती रहती है जहां ये पूरे अच्छे से फ्राई हो जाती है और एक फ्रेस और सॉफ्ट पान पूरी को चाटा जाता है यहां पर टूटी फूटी पानी पूरी को अलग कर लिया जाता है क्वालिटी चेक होने के बाद इस पर एक होममेड मसाला डाला जाता है जो इसका स्वाद और भी बढ़ा देता है इस तरह से मसाला चिड़कने के बाद इन्हें पैकेट्स के अंदर फिल किया जाता है, फिल करने के बाद इन पैकेट्स को पैकेजिंग के लिए आगे भेज दिया जाता है, जहां इस मसीन के दोरा इन्हें सील पैक कर दिया जाएगा, सारे पैकेट्स सील करने के बाद इन्हें पैकेट्स में भरा जाता है, आपने देखा कि यहां सारा काम आट पूरी मिले तो उसको जरूर ट्राइ कीजिएगा और जिसे जिसे पानी पूरी खाना पसंद हो कमेंट करके जरूर बताएगा और इस वीडियो को अपने फूड़ी दोस्तों को सेयर कर दीजिए दोस्तों आई होप कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी इसलिए चैनल को सबस्क्राइब के ये भी ना कहीं जाना मत